ASSALAM U ALAIKUM, अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। दो अदद ब्रेड को उबलते हुए पानी में डालें और मज़ेदार किस्म का स्नैक तैयार करें बच्चों के लिए। ये स्नैक मज़ेदार होने के साथ साथ हेल्दी भी है क्योंकि हम इसमें डालने वाले हैं ढेर सारी सब्जियां। तो क्या बनने जा रहा है रेसिपी देखें, रेसिपी पसंद आती है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। स्टार्ट करेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे मैंने पैन में वन टेबल स्पून ऑयल डाला है, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालना, और टू टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के हमने मीडियम आंच पे लहसुन अदरक को थोड़ा सा फ्राई करना है कि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक कप भर के पानी का, ठीक है। इसको थोड़ा सा हमने मिक्स करना है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, और मेरे पास ये दो अदद ब्रेड के स्लाइस है तो ये इसमें चले जाएंगे। अब यहाँ पे मैंने आंच को बंद कर देना है क्योंकि पानी काफ़ी गर्म हो चुका है। और उसके बाद हमने क्या करना है, ये ब्रेड को इस तरह से चम्मच की मदद से तोड़ लेना है, ठीक है। ये आराम से घुल जाएगी क्योंकि पानी गर्म था तो आराम से इसने घुल जाना है। और इसके बाद हम इसमें कुछ सब्जियां डालेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें वन टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च और एक छोटे साइज़ की प्याज चॉप करके डालेंगे। इसके अलावा एक गाजर, तकरीबन आधा कप मेरे पास ये बारीक कटी हुई गाजर है, और आधा ही कप मैं इसमें बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च थी जो मैं पूरी डाल रही हूँ, और एक हरी प्याज हम इसमें डालेंगे। टू टेबल स्पून हम इसमें धनिया डालेंगे। इसके अलावा मैं इसमें तीन हरी मिर्चें, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्चें आप स्किप कर सकते हैं। इसके अलावा वन टीस्पून कुटा हुआ ज़ीरा और वन टीस्पून हम इसमें डालेंगे नमक। इसके अलावा वन टीस्पून इसमें जाएगा चाट मसाला। इसके अलावा इसमें बड़ी हेल्दी चीज़ मैं डालने लगी हूँ सूजी। आधा कप हम सूजी का डालेंगे, नॉर्मल जो दानेदार सूजी होती है मैं वो यूज़ कर रही हूँ, और दो चुटकी हल्दी और आधा कप मज़ीद मैं इसमें पानी का डालूंगी क्योंकि पहले जो पानी डाला था ना वो सारा का सारा ब्रेड ने सोक कर लिया था। चूल्हा मैंने दोबारा से ऑन किया है, आंच को मैंने यहाँ पे हल्का रखा हुआ है और हल्की आंच पे हमने इन सारी चीज़ों को इतना पकाना है कि ये एक डो की शक्ल में आ जाए। देखिए ये सूजी काफ़ी हेल्दी होती है और बच्चों के लिए बहुत ही बेहतरीन है, तो इस बहाने आप बच्चों को एक हेल्दी चीज़ खिला रहे हैं। ढेर सारी सब्जियां हैं, सूजी है और हम इसमें आलू भी डालने वाले हैं, तो ये बहुत ही हेल्दी और मज़ेदार स्नैक होने वाला है बच्चों के लिए, स्पेशली वो बच्चे जो स्कूल जाते हैं। अब देखें हमने इसको इतना पकाया है, ये देखें हल्का हल्का सा ये इकट्ठा होना शुरू हो गया है, ये डो की शक्ल में आ गया। दो मिनट मैंने इसको पकाया, इसके बाद इसको कवर करके बिल्कुल हल्की आंच पे मज़ीद इसको दो मिनट के लिए छोड़ दें। सब्जियों में से जो पानी निकलेगा वो भी ड्राई हो जाएगा और ये डो की शक्ल में आ जाएगा, मज़ीद ये थोड़ा सा सख्त हो जाएगा। ये देखें, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये मैंने दो मिनट इसको हल्की आंच पे पकाया था और अभी मैंने इसको चूल्हे से हटाया है। ये इस तरह से हो जाएगा और जो सूजी का दाना है ना, ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। ये देखें, ये आप ऐसा लगेगा जैसे आपने मैश किया हुआ आलू इसमें डाला है। ये देखें, ये इस तरह से हो जाएगा, तो पता भी नहीं चलना बच्चों को कि आपने इसमें <laughs> सूजी डाली हुई है। अब हमने क्या करना है, इसको साइड पे रख देते हैं। यहाँ पे कुछ और काम करते हैं। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लेके छिलका उतार के धो के बॉयल कर लिया और बॉयल करने के बाद आलूओं को आपने ठंडा करना है और उसके बाद आपने इनको ग्रेट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं दो मीडियम साइज़ के आलू ग्रेट करने लगी हूँ। ठीक है, ये देखें, ये आलू हमारे पास ग्रेट होकर आ गए हैं। अब इनको ग्रेट कर लें ज़्यादा बेहतर है, मैश करेंगे तो चंक्स इसमें कहीं ना कहीं रह जाते हैं। आलूओं को ग्रेट कर लें ज़्यादा बेहतर है। और यहाँ पे ये जो सब्जियों का और सूजी का हमने मिक्सचर तैयार किया था ये डाल देंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ टू टेबल स्पून, या तो आप मैदा डाल दें या फिर आप कॉर्नफ्लोर डाल दें। इससे क्या होगा कि इसमें हल्का सा चिपचिपापन होगा, तो मैदा और कॉर्नफ्लोर डालने से इसमें चिपचिपापन ख़त्म होगा और इसमें अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी। ये देख रहे हैं, ये अभी भी थोड़ा सा चिपचिपा है क्योंकि आलू डाला है, इसकी वजह से थोड़ा सा चिपचिपापन आएगा, तो अपने परेशानी होने है। अगर ज़्यादा चिपचिपा हो रहा है तो आप इसमें मज़ीद वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं या फिर आप इसको पाँच से दस मिनट के लिए फ्रिज में रख दें। तो मैं भी इसको फ्रिज में रख रही हूँ, थोड़ा सा सेट होने देते हैं। दूसरी तरफ ये देखें, इस तरह से अक्सर ब्रेड बच जाती है। ये देखें, इस तरह के किनारे बच जाते हैं ब्रेड के, तो हम इसको यूज़ में लाएंगे। हमने अभी क्या करना है, इनको ग्राइंडर में डालना है, ग्राइंड करके हमने इसके ब्रेड क्रम्स तैयार कर लेने हैं। तो यहाँ पे देखें, ये जी ज़बरदस्त होममेड हमारे ब्रेड क्रम्स तैयार हो जाएंगे। और ये देखें, ये ना अभी नरम है। अक्सर क्या होता है कि इस तरह के ब्रेड क्रम्स जब हम बनाते हैं तो क्या होता है कि ये ऑयल सोक कर लेते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको पैन में डालेंगे और हल्की आंच पे दो मिनट आप इनको रोस्ट कर लें, थोड़ा सा पका लें, तो क्या होगा कि ये अच्छे क्रिस्पी भी हो जाएंगे। ये देखें, ये इस तरह से हो जाएंगे। मैंने बस दो मिनट हल्की आंच पे पकाया, ये देखें बेहतरीन क्रिस्पी हो चुके हैं और ये बिल्कुल बाज़ार जैसे ब्रेड क्रम्स आपके तैयार हो जाएंगे बची हुई ब्रेड से। ये देखें, घर से ही आपकी चीज़ तैयार हो जाएगी, बाज़ार से लाने की ज़रूरत नहीं है। तो ब्रेड क्रम्स हमारे यहाँ पर तैयार हो चुके हैं। अब यहाँ पे एक बैटर तैयार करेंगे, इसको साइड पे रखते हैं। तो इसके लिए मैं टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर और टू टेबल स्पून मैदा ले रही हूँ। अगर आपके पास सिर्फ मैदा है तो आपने आधा कप मैदा लेना है, अगर सिर्फ कॉर्नफ्लोर है तो आपने आधा कप कॉर्नफ्लोर लेना है। दोनों में से जो भी चीज़ हो एक तो आप वो यूज़ कर सकते हैं, कोई मसले वाली बात नहीं है। और इसमें हम पानी डालेंगे और इसको अच्छा सा फेंट लेंगे, बस इसमें गुठली नहीं होनी चाहिए, स्मूथ बैटर हमारे पास तैयार होकर आना चाहिए। ठीक है, तो ये देखें इस तरह का बैटर तैयार होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। इसको भी साइड पे रखेंगे। यहाँ तक हमारा काम हो चुका है। अब देखें, ये मैंने पाँच मिनट के लिए जो है मिक्सचर को फ्रिज में रखा था, ये सेट हो चुका है।
अगर आपके पास चीज़ है, बच्चे चीज़ पसंद करते हैं तो आप इसमें चीज़ डाल सकते हैं। मैं भी इसमें तकरीबन दो स्लाइस फ्रीज़ किए हुए चीज़ के डाल रही हूँ। फ्रीज़ हुए हुए होने चाहिए बर्फ़ की तरह। इससे क्या होगा, जब आप स्नैक्स को फ्राई करेंगे ना तो ये फ़ौरन से फ्राई होते हुए चीज़ आपकी फ़ौरन से मेल्ट होके बाहर नहीं आएगी, फटेगी नहीं। अब देखिए मैंने मिक्सचर को हल्के हाथ से मिक्स कर लिया है। इस पॉइंट पे आप नमक वगैरह चेक कर सकते हैं, अगर आपको कोई भी चीज़ कम लगे तो इस पॉइंट पे ऐड कर सकते हैं। मेरे हिसाब से ये बिल्कुल ठीक है। अब हम स्नैक बनाना स्टार्ट करेंगे। हाथों को थोड़ा सा मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है ताकि ये मिक्सचर हमारे हाथ के साथ चिपके नहीं, और ये इस तरह से रोल की शक्ल में हम ये स्नैक तैयार करेंगे। ठीक है, बहुत ज़्यादा बड़े बड़े नहीं बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से हमने स्नैक बनाने हैं, सारे के सारे हम इसी तरीके से तैयार करेंगे और तकरीबन 12 से 15 आपके इस तरह के रोल तैयार हो जाएंगे। अभी मैं बाकी के और बनाऊंगी, यहाँ पे मैंने थोड़े से बनाए हैं। अब जब रोल तैयार हो जाएंगे तो आगे हमने क्या करना है, ये जो बैटर तैयार किया था ना, हम इसमें डिप कर देंगे। आप चाहें तो अंडा भी ले सकते हैं इस बैटर की जगह। मैंने ये बैटर बनाया, लेकिन बहुत सारे लोगों को अंडा पसंद नहीं होता ना, तो मैंने ये मैदे का बैटर तैयार किया है। इसमें कोट करेंगे और इसके बाद जो है यहाँ पे ये जो हमने ब्रेड क्रम्स तैयार किए थे, इसमें हमने अच्छे से इनको इस तरह से ये ब्रेड क्रम्स लगा लेने हैं। ठीक है, हर तरफ से। ठीक है, ये देखें इस तरह से हमने ब्रेड क्रम्स इनको लगा लेने हैं और ये जी सारे के सारे रोल हमने इस तरह से तैयार कर लेने हैं। इस पॉइंट पे आप इनको फ्रीज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारे बनाएं, फ्रीज़र में फ्रीज़ करें और जब भी आपको फ्राई करना हो निकालें, फ्राई करें। अभी मैं क्या करूँगी, इसको तकरीबन 10 से 12 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख देती हूँ ताकि ये सेट हो जाएं। उसके बाद हमने इनको फ्राई करना है। तो दूसरी तरफ हमने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल जब गर्म हो जाएगा ना तो हमने आंच को मीडियम करना है और यहाँ पे हम सारे के सारे स्नैक एक साथ नहीं डालने वाले। कभी-कभी क्या होता है ना कि ऑयल का टेम्परेचर सही नहीं होता है, तो हमने पहले एक डाल के चेक करना है। ठीक है, ये देखें ये फट नहीं रहा और चीज़ बाहर नहीं आ रही। बस इस चीज़ की तसल्ली करनी है, क्योंकि अगर ऑयल का टेम्परेचर सही नहीं होगा तो फिर ये फट सकते हैं और टूट सकते हैं। ये देखें ये बेहतरीन बाइंडिंग है और ये देख रहे हैं ये कलर आने तक फ्राई हमने करना है इसको। और ये देखें ज़बरदस्त हमारा ये रोल तैयार हो गया है। अब ये जो ऑयल का टेम्परेचर है ना, ये बेहतरीन सेट हो चुका है और अब हम इसमें सारे के सारे जितने आ सकते हैं उतने रोल डालेंगे। आंच को यहाँ पे मीडियम रखा हुआ है और मीडियम आंच पे फ्राई करेंगे। तो आपने सबसे पहले एक फ्राई करना है और ऑयल का टेम्परेचर सेट करना है और उसके बाद जो है आपने सारे डालने हैं, वरना एकदम से आपने स्टार्टिंग में सारे डाल दिए ना और ऑयल का टेम्परेचर सही नहीं होगा तो ज़ाहिर है हमने इसमें चीज़ डाली हुई है तो चीज़ फट जाएगी और ये रोल फटने का ख़तरा होता है। और ये देख रहे हैं, ये इस तरह से कलर आने तक हमने इनको सिर्फ दो मिनट लगेंगे, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और ये देखें चीज़ भी अब बाहर आना स्टार्ट हो गई है। तो ये जी ज़बरदस्त हमारा स्नैक तैयार है। खूब सारी इसमें सब्जियां हमने डाली हैं, सूजी है, आलू है, बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी स्नैक है। और यहाँ पे मैं आपको आवाज़ चेक करवाती हूँ, ये देखिए ये कितने माशाल्लाह से क्रिस्पी बने हैं। और ये देखिए ये किसी को पता भी नहीं चलना कि आपने किस चीज़ से बनाए हैं, ऐसा लगेगा कि आपने ये पूरे रोल जो हैं वो चीज़ से बनाए हुए हैं। ये इतने मज़ेदार बनते हैं। ये देखिए मैं आपको अंदर से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये देखिए कितने मज़ेदार हमारे ये रोल तैयार हुए हैं। और इस तरह से हमने सारे के सारे यहाँ पे फ्राई कर लिए हैं। आप शाम की चाय पे बच्चों को बना के दे सकते हैं या फिर बच्चों को लंच बॉक्स के लिए दे सकती हैं। ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ में चिकन या फिर गोश्त डाला जाए, आप बग़ैर चिकन बग़ैर गोश्त के भी बच्चों को हेल्दी चीज़ दे सकते हैं जो बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी मज़ेदार लगने वाली है। और ये देखें अचानक से अगर मेहमान भी आ जाते हैं ना तो आप उनके लिए भी ये मज़ेदार सा स्नैक तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे जी मैं ट्राई करूँगी और आपको आवाज़ चेक करवाती हूँ ये किस तरह के हैं। ये देख रहे हैं ये इतने क्रिस्पी हैं कि बच्चे बड़े सब मज़े लेकर खाने वाले हैं। तो बनाइएगा ज़रूर, मुझे ज़रूर बताइएगा कैसा।